हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी CorelDRAW में जेपीजी कैसे बनाएंगे। CorelDRAW ओपन कर लेता हूं। आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताऊंगा यहाँ पर CorelDRAW के अंदर कि आप जेपीजी को कैसे बनाएंगे। देखिए हो सकता है आपको जेपीजी बनाना पहले से भी आता हो, आ, लेकिन आ, मैंने ये वीडियो उनके लिए बनाई है जिनको CorelDRAW में जेपीजी नहीं बनानी आती है, अपनी फ़ाइल Export नहीं करनी आती है। मैं उनको ये जेपीजी बनाना बताऊँगा और जिनको पहले से पता है ये बहुत अच्छी बात है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने CorelDRAW के अंदर एक फ़ाइल ओपन की हुई है अपनी, जिसके अंदर अभी 11 पेज हैं। आप यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ से मेरे एक से लेकर ग्यारह पेज हैं। और ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, मैं पेज डाउन करूँगा तो देखिए मेरे आगे ये पेज हैं, पर मुझे इनकी जेपीजी बनानी है तो मैं अभी यहाँ से इस पेज को सिलेक्ट करूँगा। इस तरह से आप अपने माउस से इस तरह से अपने जो पेज की आपको जेपीजी बनानी है, अपनी उसको Export करना है, आप उसको इस तरह से सिलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहें तो कंट्रोल, पहले मैं इसको F4 करके सेंटर में कर लेता हूँ। अगर आप चाहें कंट्रोल प्लस ए प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से भी सिलेक्ट हो जाएगा। पर लेकिन इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपके यहाँ पर बाहर जो देख रहे हैं आप, पेज के बाहर जो साइड है हमारी, वहाँ पर भी आपका कोई आ, मतलब कोई इमेज वगैरह या कोई वेक्टर वगैरह जो कोई ऑब्जेक्ट ना रखा हो, नहीं तो आप कंट्रोल प्लस ए करेंगे तो वो भी सिलेक्ट हो जाएगा। मैं एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ, जैसे ये मैं इसको उठा के रख देता हूँ यहाँ पर, और अब मैं करता हूँ कंट्रोल प्लस ए, तो देखिए ये भी सिलेक्ट हो जाएगा। तो इसकी भी जेपीजी आपकी बन जाएगी। तो आप ऐसा ना करें, पहले बाहर से जो भी आपका रखा हुआ है उसे यहाँ से यहाँ से डिलीट कर दें। F4 करूँगा। अब मुझे क्या करना है, कंट्रोल प्लस ए करूँगा और मुझे इसकी जेपीजी बनानी है। तो मैं यहाँ पर फाइल में जाऊँगा और यहाँ पर Export पर आ जाऊँगा। देखिए Export है, इसकी शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल प्लस ई। अगर आप चाहें तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ई प्रेस करेंगे तो भी ये बन जाएगी। मैं यहाँ से Export करता हूँ इसको। जैसे आप Export पर क्लिक करेंगे तो देखिए Export की विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। अभी आपसे पूछेगा कि आप इसकी लोकेशन क्या रखना चाहते हैं जहाँ पर इसकी जेपीजी बनेगी। तो देखिए इसके ऊपर मैं पहले से वीडियो बना चुका हूँ कि आप अपनी फाइल को Export कैसे करेंगे, जेपीजी कैसे बनाएंगे, और उसमें मैंने आपको बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ है। अगर आप चाहें तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको एक ही बार में अच्छे से समझ आ जाएगा। अभी मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ कैंसिल। अभी मेरा जो काम है वो है कि मुझे सिर्फ एक पेज की नहीं, सभी पेजों की जेपीजी बनानी है। इस फाइल के अंदर जितने भी पेज हैं, मतलब कि 11 पेज हैं, मुझे 11 पेज की जेपीजी बनानी है। तो अगर मैं एक एक पेज की जेपीजी बनाऊंगा तो ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। हो सकता है मेरी फाइल अभी 11 पेज की हो सकता है मेरी फाइल इससे भी ज़्यादा पेज की हो सकती थी, या कोई आपके पास कोई ऐसी फाइल हो जिसके अंदर ज़्यादा पेजेस हों और आपको सबकी जेपीजी बनानी, तो अगर आप एक एक पेज की जेपीजी बनाएंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ठीक है, अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है और जब आप जल्दी से बनाना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊं कि आप कैसे जेपीजी बनाएंगे। मैं एक ही बार में इन सभी पेजों की आपको आज जेपीजी बनाकर दिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पर टूल्स में आना है। देखिए देखिए मेनू बार है हमारा अपना, ये यहाँ पर टूल्स, आपको टूल्स पर क्लिक करना है। टूल्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये देख रहे हैं मैक्रोस, मैक्रोस पे आ जाना है और आपको, और उसके बाद आपको यहाँ पर रन मैक्रो कर देना है। आप जैसे यहाँ पर रन मैक्रो करेंगे तो देखिए रन मैक्रो की विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड आ जाना है, यहाँ पर लिखा हुआ है मैक्रोस इन, और उसके सामने यहाँ पर ये आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ देख रहे हैं ये फाइल कन्वर्टर, आपको फाइल कन्वर्टर पर क्लिक कर देना है और यहाँ से कर देना है इसको रन। जैसे ही आप इसको रन करेंगे फाइल कन्वर्टर की विंडो ओपन हो जाएगी। अब ये आपसे पहला पहला जो आपसे पूछ रहा है, ये पूछ रहा है आपसे सोर्स। देखिए ये क्या चीज़ पूछ रहा है आपसे, ये पूछ रहा है आपसे जो आपकी CorelDRAW के अंदर जो फाइल ओपन की हुई है आपने, जिसके आप, जिसके पेजों की आप जेपीजी बनाना चाहते हैं, ये आपसे पूछ रहा है कि आपकी वो फाइल कहाँ पर रखी हुई है। तो आपको इस वाली फाइल की लोकेशन यहाँ पर डालनी होगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है और फिर से देखिए सोर्स सिलेक्शन। अभी आपसे पूछ रहा है कि आपकी ये वाली फाइल है कहाँ रखी हुई है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। मैंने अपनी ये वाली फाइल डेस्कटॉप पर रखी हुई थी ताकि मुझे वीडियो बनाने में ज़्यादा टाइम ना लगे, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, तो मैंने पहले से डेस्कटॉप पर रख ली थी। आपकी फाइल कहाँ भी रखी है वो आप देख सकते हैं, वहाँ से इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर डेस्कटॉप को सिलेक्ट करूँगा, बस ओनली आपको उस ड्राइव को सिलेक्ट करना है। मैंने डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया, उसके बाद मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ ओके, और यहाँ से देखिए file search has completed, okay. अब क्या हुआ है, डेस्कटॉप के ऊपर मेरी जितनी भी फाइल्स रखी हुई थी वो यहाँ पर सारी की सारी देखिए शो हो रही हैं, पर लेकिन मुझे उस फाइल को यहाँ पर चुनना है जिसकी मुझे जेपीजी बनानी थी। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से फाइल टाइप को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। ये पूछ रहा है आइल फाइल्स, तो मैं मेरी जो फाइल है वो है CorelDRAW की फाइल है, तो आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर देखिए सी डी आर CorelDRAW, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब क्या होगा, डेस्कटॉप पर आपके जो कोरल की फाइल होंगी वही यहाँ पर आपको शो होंगी। तो जैसे जो मेरी जो फाइल है इसका नाम है विजुअल एड। तो यार देखिए यहाँ पर मेरी डेस्कटॉप पे दो फाइल रखी हुई हैं, एक है विजुअल एड और दूसरी है यहाँ पर देख रहे हैं आप लॉन्सेफ सी वी। तो मैं ये विजुअल एड वाली फाइल यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद यहाँ पर ऐड कर दूँगा। ऐड करूँगा तो देखिए मेरी फाइल जो है सिलेक्टेड फाइल यहाँ पर ऐड हो जाएगी। अगर आप चाहें, मान लीजिए अगर आपकी ये वाली फाइल भी यहाँ पर इस तरह से ऐड हो गई है, गलती से आपने काफ़ी सारी फाइलें ऐड कर दी हैं, तो आप क्या करेंगे, आप उस फाइल को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। जैसे मेरी ये वाली फाइल है, मैं इस फाइल को सिलेक्ट नहीं करना चाहता, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे, ये ऊपर चली जाएगी। अगर आप चाहें तो रिमूव ऑल करेंगे आप तो ये सारी की सारी फाइल ऊपर चली जाती है, पर लेकिन मुझको एक ही फाइल जो है रिमूव करनी थी। अब मेरी ये वाली फाइल जो है यहाँ पर आ गई है। अब आपको क्या करना है, इसको कर देना है आपने ओके। जैसे ही आप इसको ओके करेंगे तो अब आपसे ये पूछेगा डेस्टिनेशन कि अब आप जो इस फाइल की जेपीजी बनाना चाहते हैं वो किस लोकेशन पे बनाना चाहते हैं। तो मैं इसकी जेपीजी जो बनाना चाहता हूँ डेस्कटॉप पर ही बनाना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ से उसकी लोकेशन सेलेक्ट कर लेनी है और मैं यहाँ पर डेस्कटॉप पर जाऊँगा और डेस्कटॉप पर डबल क्लिक करूँगा और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक देखिए पहले से एक फोल्डर बना दिया था JPG File में, इसके अंदर इस फोल्डर के अंदर अपनी सारी JPG File Export करूँगा। तो मैं इस पर डबल क्लिक, इस पर क्लिक करूँगा और इसको कर दूंगा ओके। ओके करने के बाद आपको देखिए नीचे की तरफ एक पेज यहाँ पर ऑप्शन हो रहा है save each page as per separate file, तो आपको इस पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, इसको अनचेक ना करिएगा, इस पर चेक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको अप्लाई कलर है या अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, कन्वर्ट टेक्स्ट टू कर्व मुझे नहीं लगता आपको इस पर क्लिक करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप चाहें तो इस पर कर सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी है, आप चाहें तो नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर अप्लाई टू प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद पेज साइज़ पर क्लिक करेंगे, पेज साइज़ पर क्लिक करेंगे। और अब देखिए एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा क्या गड़बड़ हो रही है, मैं बताता हूँ। यहाँ पर आप चाहें तो इसका साइज़ जो है ठीक कर सकते हैं, अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। मेरी फ़ाइल का साइज़ है साढ़े आठ बाई ग्यारह, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए सवा आठ बाई ग्यारह है मेरी फ़ाइल का साइज़ और यहाँ पर दिखा रहा है विद, देखिए एक मिनट में आपको दिखा देता हूँ। ये मेरी फ़ाइल है, अब यहाँ पर ही शो नहीं होगा क्योंकि मैंने जो अंदर का पेज है ये थोड़ा ज़्यादा लिया हुआ है, तो यहाँ पर थोड़ा सा कम ज़्यादा दिखा रहा है। अगर मैं इसको दिखाऊंगा तो मुझे इसको क्लोज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। उसके बाद आपको पोर्ट्रेट है या लैंडस्केप है ये आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ है, यहाँ पर लिख रहा है बिटमैप ऑप्शन, तो आपके वाले जो ऑप्शन है यहाँ पर आप इन पर देखिए ना ही अनचेक हो रहा है, ना ही देखिए किसी भी तरह से कोई वर्क नहीं हो रहा। तो आपको इसलिए क्या करना पड़ेगा, अभी हमने इसमें एक चीज़ छोड़ दी है, आपको ध्यान रखना है जब भी आप डेस्टिनेशन यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो उसके नीचे आपको देख रहे हैं कन्वर्ट टू, कि आप अपनी फाइल को किस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ये आपको जरूर जो है ज़रूर ध्यान रखना है। तो आप यहाँ पर आएँ और आप इसको यहाँ से सिलेक्ट करें कि आपको अपनी जो फाइल है किस फॉर्मेट में यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। तो मैं यहाँ से इसको तोड़ूंगा, नीचे की स्लाइड करूँगा और देखिए ये रहा हमारा जेपीजी, जेपीजी बिटमैप। आपको इसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो देखिए हमारे ये जो ऑप्शन है यहाँ पर शो होने लगे। अब आपको यहाँ से रखना है रेजोल्यूशन कि आप इसको आ, कितने रेजोल्यूशन पे बनाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ हंड्रेड। अगर आप चाहें तो यहाँ पे सिलेक्ट करके भी अपने कीबोर्ड से एंटर कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो वैल्यू है आ जाएगी। उसके बाद आप यहाँ पे विद है वही आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो नहीं रहने दें। उसके बाद आता है कलर मोड, आप इसको किस कलर में बनाना चाहते हैं, ग्रे स्केल में बनाना चाहते हैं, प्लेटेड में, सी एम वाई की आर जी बी। तो मैं यहाँ पर इसको सी जो है आर जी बी में ही बनाना चाहूँगा। बस इतना आपको करना है, वो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आप कैसे बनाना चाहते हैं, सी एम वाई के में बनाना चाहते हैं, आर जी बी में बनाना चाहते हैं, इसका जो है साइज़ क्या रखना चाहते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है। बाकी मैं यही कहूँगा ज़्यादा चीज़ों को ना छेड़ें, जो आपको करना है वही करें। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ इस पर कर देना है कन्वर्ट। अब देखिए हमारी जो कन्वर्टिंग फाइल है वो यहाँ से स्टार्ट हो चुकी है। अभी देखते हैं कितना टाइम लेगी, हो सकता है देखिए फाइल, ये देखिए आप देख रहे हैं फाइल कन्वर्सेशन हैज़ कंप्लीटेड। मेरी जो सभी फाइलों की जेपीजी बन चुकी है और मेरी फाइल यहाँ से देखिए क्लोज हो गया। मैं इसको करता हूँ ओके।
और यहाँ से कर देता हूँ क्लोज। हो सकता है आपकी फ़ाइल ज़्यादा पेज की हो तो थोड़ा समय ले जाए। मेरी फ़ाइल जो मेरी जो फाइल थी वो थोड़ी कम पेजेस की थी, 11 पेजेस की थी, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि वीडियो ज़्यादा लंबी बने और टाइम लगे, इसलिए मैंने कम पेज की फ़ाइल अपनी यहाँ पर ओपन की हुई थी। अब मैं इसको करता हूँ मिनिमाइज और चल के देखते हैं कि हमारी जो फाइल है वो जेपीजी में कन्वर्ट हुई है या नहीं। जहरी JPG File का फोल्डर था, इसको मैंने ओपन किया। अब यहाँ से क्या इसको बड़ा, अब मैं यहाँ से करता हूँ व्यू और यहाँ से करता हूँ एक्स्ट्रा लार्ज आइकन। तो देखिए ये मेरी फाइल जो है यहाँ पर सभी पेजों की जेपीजी बन चुकी है। यहाँ पर आप देख रहे हैं 11 पेजेस थे और यहाँ पर देखिए पूरे के पूरे जितने भी पेज थे सबकी JPG File बन चुकी है। किसी भी तरह का कुछ नहीं होगा, रेजोल्यूशन जितनी आपने रखी होगी उसी हिसाब से यहाँ पर आपको जेपीजी ये क्रिएट करके दे देता है। ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये था बहुत ही अच्छा तरीका जिससे आप अपने पेजों को एक ही बार में सभी पेजों को जेपीजी में कन्वर्ट कर सकते हैं, Export कर सकते हैं और अपना समय बचा सकते हैं। एक एक फाइल की जेपीजी बनाने से अच्छा है आप अच्छी सी एक जो है ट्रिक्स लगाएं और अपने सभी पेजों की जेपीजी बनाएं और कुछ नया सीखें। तो आज के लिए बस इतना ही था और मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए एक नई ट्रिक के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।